कि यह हाई एब्रिवन डिस इस में दीपक कुमार सिंग आप सभी का स्वागत करता हूं सब्सक्राइब के सब्सक्राइब करें एब लेगात कर दो सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने यहां से फॉलो कर सकते हैं आपको कोड यूज करना उसके लिए दीपक वन ठीक है यह सब्सक्राइब करने पर आपको इसका वेनिफिट मिल जाएगा इसके लिए इसके लाँ रेखेंगे वन सब्सक्राइब कर सकते हैं और स्कॉलर्शिप जीश सकते हैं ठीक है यह सारे बेनिफिट आपके लिए अब लेबल है इसके लाँ रेखेंगे वन सब्सक्रिप्शन टू क्रेंगी टॉल ठीक है 25 परसेंट 10 परसेंट यूजिंग रेफरल कोड एडिशनल 10 परसेंट अर्टी में टेस्ट सीरीज यह सारे बेनिफिट आपको मिल रहे हैं ठीक आन लिए जी हां इसके लोगा ध्यान देंगी आइक अनिक प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको लाइप टेसिस सुर्ट मिलता है प्लस के फीचर के साथ क्या मिलता है आपको अने कट मिया पएक परसनल मेंटर देती एक एक एस्ट्टी मटिरियल धिस्ट मैं को टेस्ट अनली सिस सारे फीचर से उसमें एक्स्राव है इसके लापको धियान देना है डीपक वन कोड यूज करने पर आपको ठीक है सेम यह मेरा रफल कोड है आपको 10% डिसकाउंट अबलेबल होगा मेरी परसनल मेंटल से भी मिलेगी ठीक है तो ली जादा समी स्पेसल बेनिफिट फो यू इस स्टाट हो चुक है फस्स सेप्टेमबर से आपका 360 डिगरी कबरेज बेचे से स्टाट हो रहा है एक तो आप 2022 की यारी कर रहे है तो गेट सब्सक्राइब ठीक है हाँ लेट होने से पहले आप सब्सक्राइब करें चलिए तो एक बार बता दें वाइस वेश्वेरा क्लियर ह सब्सक्राइब करें ठीक है जी गोड़ मॉनिंग गोड़ मॉनिंग एब्रीवन हाव और यू नौल गोड़ जी हाँ हैपी जनमास्ट में आप सभी को चलिए बट्चो देखेंगे कल का जो लेक्चर था आप सभी को साथ पता होगा ब्रेटन वूट कॉन्फरेंस पे था ज बहुत से निकले वह cigars निकले उपॉर्टन ना कि ब्रेटन वूट कॉन्फरेंस दैटसव ही मैंने का कि ब्रेटन वूट कॉन्फरेंस 5 मैं टापिक हो तुम इसी में पढ़ा दूँगा क्या तो चलिये देखते हैं बच्चों आप सबसे पहले ब्रेटन वूट क्उन्स क्य सब्सक्राइब पढ़ गया ठीक है जो नियू हम सायर में है लेकिन रियालिटी में अगर आप देखेंगे इसका मतलग यही था यूनाइटेट नेशन्स मॉनिट्री एंड फिनांसियल कॉन्फरेंस ठीक है देखें बच्छो अगर आप लोगी परवीशन हो तो में थोड़ा स जैसे आप देखेंगे यहां पर खासकर 1750 टीक है इंडस्ट्रियल रेवलुशन स्टार्ट हुआ था लिए हैं बच्छों इंडस्ट्रियल रेवलुशन जब स्टार्ट हुआ तो इंग्लेंड जो है यूके इसको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने लगा और इसको प्र प्रॉफिट है नूब मार्केट की वज़े से ग्लोबलाइजेशन एक्सपांड हुआ हुआ जब ग्लोबल ट्रेड डैबलफ हुआ और जब ग्लोबल ट्रेड डेबलफ हुआ तो आप सब देखा हुआ कितनी डेश कालोनी वनी और हम बाकी डेसों की बात क्या करें खुद ह हमारा भारत ठीक है जो करीब 1600 से लेकर और 1947 तक ठीक है करीब साढ़े 300 साल तक हम गुलाम रहें तो जब हम लेकिन बच्चों इस ग्लोबल ट्रेट ने क्या किया पूरी दुनिया को एक घेरे में डाल दिया और सब्कूर कर दिया अधिकर दिया लेकिन कर दिया पहले बाकि दो बात में किया ग्ठेर तो इसने क्या किया पूरे वर्ट और कनेक्ट कर दिया और जब पूरा वर्ड कनेक्ट हो गया ठिक है तो ल मुद जब डेबलप तो यहाँ और से स्टार्ट होता है है major won्पेटिस्ट ढगे जिसे लिमिटेड रिसोर्स पर जब इतने लोग अपना दावा पेस करेंगे तो वहीं पर कुछ लोग और उपर कर आए जिसमें दो नेशन है जिसमें एक था जर्मनी और एक था इटली पहले कहावत यह होती थी कि इंगलेंड का सूरज कभी नहीं डूपता इंगलेंड का संसेट क एक मुझको भी एसी ऐसा सूरज जई है जो मेरा डूपता ने siya मतलब यह मैं आपको मजा का बोल रहां वहाँ बट यह रियल वर्ड घऱणी यह जर्मनी ने अपने सब्दों में कहा था कि मुझे भी ऐसी जगा चाहिए जो कभी डूबे ना कहने का मतलब मैं भी कोलोनी बना हुआ इस कोलोनाइजेशन ने स्टार्ट किया ग्लोबल कॉम्पटिशन मर्केंट लिजम पूरे वर्ल्ड के मार्केट को कंट्रोल करना और पूरे वर्ल्ड के रिसोर्स को एक्स्प्लाइट करना इसमें अब तक सबसे आ पढ़े और उनको भी चाहिए था वह सूरज जिसका कभी अंतना हो अब यूजियो के ने बुल एसा सूरज कहां से लाएं भाई जिसका अंतना हो तो बोले लड़ा लो एक ही सूरज है ठीक है आप इन्ने किया है इसे कहते हैं फर्स वेल्ड वार में कि क्या करते हैं फर्स् हो गई है जब भी कोई चीज़ कनेक्ट होती है तो एक का प्रभाव दूसरे पर होता है समझे तो अब क्या हुआ कि जब इनका इंपेक्ट जब पढ़ा ग्लोबल एकोनॉमी पे तो फर्स्ट वर्ड वर्ड वर के बाद में हरेक एकोनॉमी अपने आपको बाहर निकालने के ल भिगए मेर पालिसी केज से हैं हमारा प्रिए भिखारी पढ़ोसी इसे कहते हैं बेगर डाइ नेबर पालिसी यह कैसे होता है लe involve एकमगे और है एक और यह चाइना है ओर लेंगे चाहिना इतना है इंडिया है और में हमें इंडिया पूर्ट बना तो चाहिना को ठोटा क्योंकि थी धिशी हमें जीवी थे एक उनॉमिक इसाथ हमिदी हास भी बड़ाते हैं ठीक है तो हुआ क्या पकिस्टांट यूग बन गया लोग ठीक ह चाइना जो है चाइना क्या करता है डी वैल्वेसं करता है की जिसे मान लिजी कि आपके इंड्या इंडिया में चलती आपका यूण ठीक है अब क्या हुआ कि मान लिजैसे एक यूनिट मान लेते हैं ठीक कि 30 इंडियों में सूगर मिल रहे हैं और दॉलर के कंपरीजन में देखेंगे तो वन डॉलर इसकर टू-30 यूवन और वन डॉलर इसकर टू-30 रुपीज दोनों एक हैं इसमें घबराने के बात नहीं है तो 30 रूपीज और 31 से में तो मतलर अगर अमेरिका का कोई भी बंदा या कोई भी फॉरि यह और दे प्टाव चाहे चाइना पूटे उससे वन केटी सुगर मिलेगा लेकिन चायना ने दिमाग लगाया चाइना ने कर लिया डी बैलिवीशन प्रद चांब चांब का डी वैलिवेसन हो गया तो डी वैलिवेसन में मांधों कि तो वन डॉल इसगर टू 31 की जगह इन्होंने कर लिया 61, ठीके 61 तो आब आब आप केरेंसी क्या कहती है, वन डॉलर इसगर टू 61 ठीके, और इंडियन केरेंसी क्या कह रही है, वन डॉलर इसगर टू 30 रुपीज, अब अगर कोई बिडेशी आदमी एक डॉलर चाहेना को तो दो किलो सुगर ले जाएगा टू केजी और इंडिया को देगा एक वन केजी सुगर ले जाएगा अब ऐसा कौन सा एकोनौमी में ब्यापार खरने वाला देश है जो इतना बड़ा मूर्ख होगा कि जो एक डॉलर में जहां दो किलो चीनी मिल रही हो वाँ एक किलो खरी द एक्सपोर्ट ठप हो जाएगा और इसका बेनिफिट चाइना उठाएगा और जब भी कोई देश ऐसा करता है उसके चारों तुलर्ब जो देश होते हैं उनका एक्सपोर्ट ठप हो जाता हुँ एक हिसाब से बिखारी बन जाते हैं इसे कहते हैं बेगर दाई नेवर पॉल इस इसे लिए लेकिन फिर भी पावर समझ लूब से कहते हैं इस्त्राइब को सीखना पड़ेगा एक फ्रांस से बिढ़ रिसोर्स पावर्फुल कंट्री इसी फ्रांस ने आफ्रीका पर रूल किया जिसके पास रिसोर्स है लेकिन पॉलिटिकल पावर फुल नहीं थी हां क्यों लिए अप्रमेटर करता है यह में इत्यार से सिंखने को मिलता है अच्छा आप ऐसा जब होता है यहां पर सभी द्यसों के बीच में प्रॉबलम आगे जब सभी टेसों कुछ स्टार्ट किया जहां देखो वो सुरू कर रहा है कि सीने उड़ा मेरा डिमेलियोशन में अब इंडिया उसमें ब्रिटिस के अंडर में था तो इंडिया में भी डिवेलिविशन मुलब भाई सब आग लग गई पूरी ग्लोबल इकना में डिवेलिविशन हो रहे हैं अमेरिका क्या होता है कि हम से जोग्राफिकली बहुत अलग है अगर आप देखेंगे यूरोप ए अब इस ने देखा कैसे इंगलेंड बरबाद हो रहा है और अमेरिका ताली बजा रहा था फिर वर्ड वर्ड वर ठीक है मन सोरी डिप्रेस होगी पुरी एकोनमी तबाव होने लगी इसी में जन्म दिया सेकंड वर्ड वर को ठीक है और जब सेकंड वर्ड वर का जन्म पूरा ग्लोबल एकोनमी तबाव हो गया और फिर आता है युनाइटेट निस्सद में युएसे का इंटरफेरेंस और बोलता है कि अब हम लोग क्या करेंगे एक कॉन्फरेंस बनाएंगे जहां पर हम इंटर्वेशनल लेवल पे मॉनेट्री और फिनांसियल मुद्धे को स सबेरे में कितने लोग आए मालूम मैं 44 लोग भारत भी था इजट बराबर सुर्वास से मिली यह थी खेंगे बहले बेज़ती लेकिन इजट शुर्वास से मिली वाई यह बात या रखना ठीके सबीक मालूम था ये देश ना प्राचीन समय से लेकर और आगे फ्यूचर मे अने में बिसा बूब ऊ shy लेकिन में अलेकिन समझ रहो हों हमें को ट इस ञाव distinction ask की बढविकावाही ए लेकिन इतिहास की बहुत बड़ी बढ़ी गवाही है जब भी बढ़ा वां दिक है जब हुझ बारे जरूर यह यहां भी भाह meow 44 एलज ने आते बात करते हैं मिक्राुत पूछे नाम मत याद करने कुछ बच्चे क्या करते होटल मार कर लेंगे होटल का नाम या था मांट वासिंगर ड़न फिर अपने दोस्से पूछेंगे यह बताओ ब्रेटन हुआ था किस होटल में उसको पूछेंगे ना कुछ लिग गया है यह आटिकल से लिया है मैंने भी क आपको देखेंगे यूनाइटेट इस्टेट टुरेट इंटरनेशनल मॉनिट्री एंट फिनांसियल और आफ्टर सेकंड वर्ड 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 के बार इन लोगों ने फोकस किया ठीगे अच्छा आप देखेंगे समझेंगे यही से ब्रेटन को कॉन्फेंस से स्टार्ट ह होता है ठीक है आप इसका जो में नेम ठीक है वो तीन चीजों में बढ़ जाता है वह आपको देखेंगा तो इन्हीं ब्रेटन रूर्ट कॉन्फेंस में जो डिसीजन लिए गे उस डिसीजन ने प्रिष्ट भूमी तयार किया मतलब बैक्डरों तयार किया ठीक है धीन और इसन का पहला ऑर्गनाइजिशन क्रियेशन और इन टेरट करेंगा यह क्या करेगा रेगुलेट करेगा इंटरनेशनल ट्रेट को यह वहीं है जो बर्बाद कर देखे पॉलिसी लेकर बेगर दाइन नेबर पॉलिसी इसको रोपने की बात की अच्छा आपको मालूं है यह वर्ड फेमस कब से हुआ रहू राम राजन का नाम मालूम है आपको र अब रहू राम राजन कि इस फिर से एक ग्लोबल डिप्रेशन को बलावा है जब जब यह होगा टो ग्लोबल डिप्रेशन आएगा इसका एक जांपर हमाया सामने नाइंटीन ठर्टी में है तो कि अभी चाइना करनी रहा था आपने देखा वाट डिवेलवेशन कर रहा था एक्सपोड को बढ़ा रहा था डंपिंग कर ला था समझ नहीं रहो यह तबाही मचाने के लिए लगा हुआ था इसे दुनिया में किसी से कोई मतलब नहीं है ठी ठीक है चलो यहां पर देखेंगे से क्रियेशन आप दा इंटरनेशनल बैंक फ़र रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलापमेंट ठीक है यह बहुत अच्छा लोग में इसने इसने बुला हम पहले बरबाद करेंगे फिर बनाएंगे इन्हों नहीं पहले बरबाद किया फिर न बाद करेंगे ठीक है उसके बाद देखेंगे क्रियेशन आफ इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड इन्होंने आई एमफ इस्टेपलिस किया अब यह क्या करेगा आप सभी देस की कैरेंसी अलग है ग्लोबल ट्रेड है कोई डिवैलेशन ना करने लगे कोई करेंसी की जाए जाएगा आएमफ क्या करेंगा मॉनिटर करेंगा एक्स्चेंज रेट को ठीक है उसके लावा यह रिजर्ब करेंसी लेंड करेंगा ठीक है टुड़ नेशन बिटर टेट डेपसिट अगर किसी का ट्रेड डेपसिट है मैं किसी ने किसी देश से बहुत खरीद लिया पैसा ने देपा रहा है उसके करेंसी में तो उसको एक है कर लीजे लून लीजे लेकिन इक चीज़ यार रखेंगे यह लोन तब देता है जब आप मलने के कगार पे होगा जब आपके सरीर में खून का एक एक कत्रा निकल जाएगा और आखरी ड्रॉप होगा जिससे आप पची हुए और निकलने वाला होगा तभी आए में फाइगा हाथ रख देगा पागल है क्या मैं हूना तो तुम्हारा पूरा खूंद इसके सामने निकल जाएगा वू तुमको देखके हसेगा ठोड़े बात आये में फाइगा पगला गये मैं हूना क्यों मैं हूना वह सब करते हैं आगे हम लोग देखेंगे करके तो चलिए देखेंगे यह दोनों और अगनाइजिशन हमारे दो दिन के बात की क्लास में है अभी आज की क्लास में हम सुरुभात करेंगे ट्रेट से ठीके क्योंकि बेसिक समझे लेंगे इनका मतलब पता चलेगा ठीके तो सबसे प आप डेट हुआ है सब करा हुआ है ठीके हां चलिए तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं ठीके जनरल एग्रिमेंट और टैरिफ एंडेट जैसे कि आपको इसमें दो वर्ड मिल रहे हैं टैरिफ और दूसा वर्ड मिला टेट तो मैं आपको पहले सुरुवात मीं बता दूँ आ जो जित्ते अफेक्ट होगो मैं हसी हसी में करा दूगा ठीक है बोजर रटने की जोत नहीं हो सिंघंघं मत बन जाने चैप्टर में सिंघंघं कल वाले में बनना आज वाले में तो बस इंजवाए के साथ पड़ो टैरिफ और ट्रेट दो वर्ड आपको समझ में आ रहे हैं एक ट्रेड होता है। जिसमें लोग कड़ेह है कि भाईया यह लोगोड ओव दो समाग पैसे एक एक कटेंड लेकिन कहीं कहीं पे डीड होता है तो लोग रस्रिक्षन लगाते हैं रस्रिक्षन मतलब कई देश अपनी बांडरी पर बोलता है कि तुम्हारा यह गुट्स हमा बड़ी बाते हुई कि भी प्रमोट इंटरनेशनल ट्रेट ठीक है बहुत अच्छी बात है लेकिन सभी देशों ने क्या किया अपना दर्वाजा बंद कर लिया और जो बाहर से कोई गुट सा है तो उसने बोला नॉक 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 तो देशों ने बोला हम ना तु दो चीजों पर फोकस करेंगे इंटरनेशनल ट्रेट की ग्रोथ और टैरिफ को रेगुलेट करेंगे ताकि इसका कोई भी निगेटिव इंपक्ट किसी भी मेंबर कंट्रीस पे ना पड़ पाए तो बहुत अच्छी बात है आद देखेंगे जिसमें सबसे पहला फोकर जो ह हुआ ठीके बेगर दाई नेबर पॉलिसी को कंट्रोल किया गया ठीके क्लियर है जिसकी उजह से ग्रेट डिप्रेशन आया था 1930 में ठीके इसको सबसे पहले कंट्रोल किया गया उसके बाद फिर उसी की वज़़े से वर्ड वार भी आया था ठीके एकोनॉमिक की डेफरीशन लोगर वर्ड वार इसी वज़़े से आया था ठीके बाकी इटीहास में जाओके तो वो सारी डीजन थे मेन रीजन यह था ठी जो पोस्ट वर्क रिकंस्ट्रक्शन में एकोनॉमिक इस्टेबिटी ओपीस को स्टैबलिस कर पाए और इसी की चाहत ने जनरल एग्रीमेंट टैरिफ और ट्रेड को इस्टैबलिस किया यह एक मल्टी लेक्टर कॉंट्रेक्ट है मार्क कर लेंगे मल्टी लेक्टर कॉंट्रेक्ट है टू लिबर लाइज दा ट्रेड रिस्ट्रिक्शन जो ट्रेड रिस्ट्रिक्शन को लिबर लाइज करता है टैरिफ को कम करता है कुछ टैर्फ को खता आता है यही से कुछ आएंगे यूरोपेन यूनियन कस्टम यूनियन एकोनॉमिक मार्क कॉमन मार्केट इसा बात में अभी देख बताने वाला हूं ठीक है नेक्स देखेंगे जो जनरल एगरीमेंट और टैरिफ एंट्रेड है जैट वर इनीशिली साइंड बैट ट्वेंटीटीट कंट्रीज अब यह कैसे अपनी लगने वाली है क्यों क्योंकि इस अब बड़े जोने संथे इनको कोई प्रॉब्लम नी होगा ओपन एकोनॉमिक रिगलेस्ट क्योंकि आप अगर रिगलेस्ट नी बनाऊंगे तो प्रॉब्लम है कि न आप सुपीरियर आप सूपर पावर्फुल एपर फिर से एक्स एक साथ आए यह 15 लोग एक जगह साम कोई कठा हुए सब कॉफी चाहे पे बाकी चीज भी होगी ठीक है लेकिन मुझे तो कॉफी चाहे पता है यह लोगी कठा हुए और लोगों ने बोला कि दिखो ऐसे कैसे चलता है अगर यह बड़े बड़े देसे अगर यह कानून नही इस कहीं बनाएंगे कि बाते बाते करें कि तोंफ को हमारा फिर से Com Tranics और से हमारे रिशूर्ष का एक स्पHome Milfern सो का एक कांदे से शेए इससे और संब आप सब्सक्राइब करने के लिए ठीक है कि अब देखेंगे समझेंगे दा इंपॉर्टेंट इस डैट ठीक है यह लोग इसे चलता है मतलब आप आप जो मन अपने मिसाब से कर देंगे तो हाँ कुछ और थे कितने थे आठ लोगों थे आठ देस ओर थे जैसी लोगों ने और आगे यह हुए टोटल तेस अब 44 में 23 एक ही गाना गा रहा है क्या देखें यह गाना गा रहे हैं कि एक एग्रिमेंट किया जाए ठीक है जिसमें बेसिक रूल ठीक है वर्ड ट्रेडिंग सिस्टम के डिफाइन और जिसको समय समय पर परिरियोडिक ली ठीक है मर्टी य राउंड या नेकोसिशिसर्स में सॉल्ड किया जाए तो बहुत अच्छी बात है ठीक है बड़ी हाँ है अब तुम इत्व होगे हो तो हम क्या कर सकते हैं तो क्या कर सकते हैं आप क्या हुआ हुआ है करी 50 शालों बात सुर्वाथ वहां से वीटी लेकिन पचास सालों बात एक रूप लिया ठीक है जीए टीटी तो आ गया था लेकिन नाम का था ठीक है क्लियर है इसका कोई इंपैक्ट नहीं था पचास साल बात फर्स्ट जनवरी 1995 को इसी जीए टीटी को चेंज करके आया था जनरल सॉरी डपलू टीओ वर्ल्ड ट्रेट और्गनाजेशन ठीक है जनरल एग्रिमेंट ऑन टैरिप एंड ट्रेड बिकेम दा वर्ल्ड ट्रेड और्गनाजेशन बिट 123 मेंबर कंट्रीज ठीक है अब ये डबलू ट्यू कैसे आया था ये भी बहुत अच्छी कहानी है क्या कहानी मैं आपको बताता हूँ कहानी को समझेगा तब ही आपको मज सबसे पहले रोएं फिर पंदरा के बात आठ हो रहा है ये भी रोए इनने भी बोला नहीं ऐसे नीच चलेगा ठीक है अच्छा ये रोए अपन्दरा आठ होगे टेईस टीक है आप हम बनाते हैं जी एटीटी मतलब हम लोग एक रूल बनाते हैं तो फिर आया जी एटीटी अमरी बात को धियान में रखेगा ब्रेटन कॉफरेंस में देखेगा क्या था अब देखें यह यह यहाँ पर क्या था इंटरन लिशनल ट्रेड और और गनाजिए संजी यह टीदी निइधा ट्रेट और में जिसन रूस नहीं थे ठीक है बस एरिगुलेर्टी अट अपके जो इस नहीं थे इनों ने बोला जी एटी टी बना गया बच्चों ठीक है रहे हां तो यह भी इम्पोर्टेंट है तो जीए टीटी आया बच्चों और सब कुछ डिसीजन हो गया लेकिन जो डेबलब ने संटे यह बहुत अलाग थे बोला आज नी तो कल बदला लेंगे यह क कि 1995 कि वो समय था इसकी चार साल पहले जब इंडिया बहुत परिसान था और जब इंडिया बहुत परिसान था तो इंडिया ने यहां पर डिसीजन लिया कि हम आएमेफ से लोन लेंगे 1990 की बात है तो आएमेफ ने बोला तुम दर्वाजा खोलो पैसे देते हैं तो हमने करो यह यह बाव इंडिया ने पड़ा इंडिया ने बुला नहीं करेंगे में तो नहीं करों पैसा जो था हमारी तुमको करना उत्ली मिलेंगर नहीं मिलेंगर निक जाऊ भारत के पास में आप्शन नहीं था इंडिया में साइन कर दिया लेकिन एक ट्रब ये भी घवराने वाली बात ही कि आखिर इंडिया ही क्यों तुम्हें बताओ एक बहुत अच्छा और्गनाजीशन बनाया गया था नहरू जी के टाइम में इसम कहते है नॉन एलाइनमेंट म इसमें उटाना चीए पर जैसे इंडिया ने साइं किया और उसके बात फिर टुरेंट सारह लेटर जिटने भी डवलपिंग ने संथे एस आ आफ्रीका के सब को बाठ बाढ़ दिये लोगे आंडर नंके पास चले इंडिया को पता चला कि जो हमसे agreement sign करा एंडिया ने फोन मिला या इंडिया ने बोला देखो मत करना मतलब तुम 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 अकेलिया मतलब हम नहीं साइन करें तुम जा रहे हो तो हमको जाने क्या रहा है तुम तो कि तुम कुए मेनी जाओगे भाई साफ रियलटी बता रहा हूं इंडिया के साइन करने के बाद में लोगों की सोचने की छमता खतम हो गई इसमें क्या इंपक्ट पड़ सकता है सभी ने साइन कर दिया एजियन अफ्रीकन कंट्री ने और जो 44 देसों से सुरू हुआ था ब्रेटें रूट कॉंफरेंस अब 123 देसों ने मिलके साइन किया अब ले कर आए WTO World Trade Organization अब क्या था उसमें तो मैं एक एक्जामपल आप देता हूं बाकि कल डीटेल में पढ़ाऊंगा ठीक है क्या वह एग्रिमेंट का टॉपिक कल है लेकिन मैं एक एक्जामपल आपको देता हूं ठीक है तो क्या था बच्चो उसमें एक एग्रिमेंट on agriculture था देगैं इसमें बोला गया कि दो टाइप के नेशन होते हैं एक नेशन होता है जो कैसा है डैबलपिंग अगर अबर्ण है जो डैबलाप्ड नेशन है फिक है वह आपनी टोटल जीडीपी का मानले जो उनकी जीडीपी यह है ठीक है जीडीपी में तीन चीज के पाड़ होते हैं एक होता है एक होता है इंडस्ट्री और एक होता है सर्विस सेक्टर ठीक है मलब प्राइमरी सेक्टर सेकंडरी सेक्टर टलसरी सेक्टर बोला कि डेवलब डेनेशन आ एग्री कल्चर जीडिपी है उसका 5% सबसीडी डेगा बोले ठीक है और जो डेवलपिंग नेशन है उनकी जो एग्री कल्चर जीडिपी है उसका ये 10% देंगे आप दुनिया को महलूम है कि जतना डेवलपिंग नेशन का अग्री कल्चर जीडिपी होता है उससे कम हमारा होता है क्या जीडिपी पीट निया अब जीडिपी में भी अग्री कंचर हमारा यू रहा और उसमें भी कितने परसंट? 10% तो इनकी एग्रिकल्चर जीडिपी मानो 100 रुपए थी कि इनने 5 रुपए दिया क्या हमझे लो अपने आप सबसीडी और हमारी तो जीडिपी जो एग्रिकल्चर जीडिपी है वो विचारी 5 रुपए थी उस 5 रुपए का हमने 10% देकर क्या कर लिया 50 पैसे हमने दिये घेरा और घेरने के बाद बोला है ठीक है तेरे बोला कि चलो इससे अच्छा क्या होता है हम तो डूबेंगे सनम तुमको भी ले डूबेंगे मामला गड़बडा गया सब डूब गया मामला यहीं पर विखर के सब खतम हो गया बच्व इसी को कहते हैं डबलू टीओ और जी गया ठीक है टेक्स मती बना दिया गया ठीक है क्या क्या सारे अग्रिमेंट हो कल देखेंगे पहले यहां पर कुछ और अच्छा यह जो डबलू टीओ आया इसके पहले जीए टीटी का एट राउंड चल रहा था मिनिस्ट्रियर कॉन्स जिसका नाम था इरू गुवे ठीक ह यह सेप्टेंबर 1986 से अप्रिल 1994 चला यह जीए टीटी की वह आखरी दिन थे जिनमें वो सासे ले रहा था तो इस समय लोगों ने कुछ डिसीजन लिये क्या डिसीजन लिया क्योंकि हम सभी को मालूमें 1991 के बाद इंडिया ही नहीं बहुत से देशों ने अपने दरवाजे खोले क्योंकि 1947 में जब इंडिया आजाद हुआ उसी के आस पास में आपने देखा होगा बाकी अफ्रीकन कंट्री चाइना बाकी एसियन कंट्री साउट इस एसियन कंट्री यह सब भी उसी समय आजाद हुए थे 10-20 साल की अगल बगल में सबने दरवाजे बंद कर लिए अ अब जब भी कोई कैप्लिस्ट कंट्री हमारे आता बोटन नौक नौक तो हम बोलते देखो बाहर से बतिया लो जो भी बात करना है बाहर से खलो अंदर तो नहीं जागना अंदर मत देखना हम दरवाजा नहीं को लेंगे क्योंकि एक बास 1608 में एक आदमी आया था कैप्ट अपने तो ओपन एकोनॉमी हो गई 1991 में जब एलपीजी आया तो ओपन एकोनॉमी में आप ट्रेट्स के साथ साथ बाकी चीजों पर भी प्रॉब्लम क्रेट होनी थी वो क्या थी सबसे पहले इंटिलेक्ट्वल प्रॉबर्टी राइट कि समझ दो नहीं यह क्या होता है अब यार में टेलेंटेट अर्मी कम ठोड़ी नहीं ऐसा कार बनाते थे कि लेंबोर्गी नहीं फोड फेल हो जाती है की हम कॉपे दो नहीं तो ठीक है तो इसलिए हमने इंटिलेक्ट्वल प्रॉपर्टी राइट की बात उठाई यह डेबलपनेशन के कंसर्ण थे क्योंकि उनके लिए प्रॉब्लम थी ठीक है तो इंटिलेक्ट्वल प्रॉपर्टी राइट की साथ सथ बत्चु सर्विसेज में भी ट्रेड को लाया गया तो दो कंसर्ण कौन से आया थे यह रूग वे राउंड में नोट करो इस पर यूपेसी का क्वेशन आया है तीम कंसर्ण थ पैसे हो गया तो आएई बताते हैं आप सबसीडी दोगे आपके देस मैं आज जादा पैदा होगा डिमांड कम हो जाएगी अनाज हो जाएगा सफ्टा बहर की दुनिया में जाएगा तो बाहर की दुनिया को बर्बाद कर देगा क्यों क्यों वेश रुपे किलो और तुम् यह इसके पहले GATT में क्या कमी थी? GATT deals with या deals in only goods थीके? ना उसर्विस में deal करता था ना इंटिलेक्ट्ट प्रॉपर्टी राइट ना अग्रीकल्चर ठीके वो क्यों एक ही जगाँ deal करता था? क्लियर हुआ? हाँ, अच्छा, उसके लहाव देखेंगे यह देर वाज आज़ेंड़ फॉदर क्रियेशन आफ नियू इस्टिट्यूशन ने बलग हुए तो स्ट्रीम लाइन देश्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम और पॉलिसी रिव्यू मेकनिजम तो देखें बच्छों में फिर से आपर फैक्ट अलग से लिख रहा हूँ सर्विसेश आया इंटिलेक्शल प्रॉपर्टी राइट आया ठीक है उसको भी लेकर मैं बता रहा हूँ उसके साथ भी धोखा हुआ है वो मैं कल के अग्रिमेंट बताऊंगे इसलिए कल की क्लास मिस मत करना की साड़े ग्यारा बजए इसलिए लगी चलेगी और डिटेल में चलेगी ठेट है तो सर्विसेश आई पियार और आई पियार के साथ एग्री कल्चर और एग्रीकिल्चर यह तु त्व तीन एर्यास जो जिसमें डील किया गया जब इनकी डिमांड हुई तो लोगों ने बोला जब इतनी कमी है सवरे जी एक टीटी में ठीक है हटाओ उसको नया पुछलाओ तो फिल लोग डिसीजन लिए एक सु तो मलब ये 1994 में डिसीजन हुआ लेकिन 123 देसो ने मराकेश मुरगों में ठीक है पार्टिसिपेट किया औ गछेंग देखेंगे पहला किस्वां भाटिक लिक्र लेखें हुआ ठेक है पहलाा एक्रिमेंट प्रिमेंट ट्रिक व्ट्रीसिंग यह कि अफ्टिक अ च्रूक्य लेकिन अपडेटेड होगा अर्गनाजिशन दूसरी होगी जेनरल एग्रीमेंट अंडर ट्रेडिन सर्विसेज जिसमें इंडिया काफी डिमांड कर रहा है लेकिन बाकी दे समय सा धोखा कर रहे कैसे कल बताऊंगा ट्रेड डिलेक्टेड एस्पेक्ट इंटिलेक्च्वल प इन सब पर साइन हुआ और सब की और अर्गनाजिशन को बना दिया गया डवलू ट्यों तो देखें आप डवलू ट्यों किसके अंडर में था डेबलब्ड नेशन लेकिन भाई साब ट्रॉम्प आय थे अभी चले गए ठीके ट्रम्प ने ऐसा जटका कि दिया डवलू ट्य दिखेंगों को कि डवलू ट्रॉमाएं मालीक हो हमारी इजत मिली टि पंचान नबे में सुपंचान नबे जब तुम्हारा साइं कोई ता अभी तुम्हारा सर्थ याद रखना डवलू ट्यों वेंटीलेटर पे है डवलू ट्यों नीड आपशीजन और इंडियन गवर्मे या था 50 साल पहले आज हम उसी को ऑक्सीजन दे रहे हैं वेंटी लेटर पर रखे हुए और जिनके स्लिय उसने हमें रोका दिया था वह सभी और अरगनाइज़ेशन आज उसको छोड़ चुके हैं समझ रहो नेक्स देखेंगे हैं ठीक है और इज एग्रीमेंट वर नेगोसी साइन हुए ठीक है और यार रखेंगे ता मराकेस एग्रीमेंट इंक्लूडेट कमिटमेंट वरी ओपन नेगोसीयेशन और एग्रीकल्चर एंड सर्विसेशन मतलब मराकेस में जब वो साइन हुआ तो फाइनल जबाया तो इन्होंने बोला कि काम करते हैं एग्रीकल्चर और सर्विसेशन पर हम नेगोसीयेशन आगे भी करेंगे ठीक है क्योंकि उसमें इन लोग को फाइदा उठाना था एड़ टर्न आप इस सेंचरी विच बिगान इन टू थाउजन ठीक है जैसी संदो हजार आया ठीक है वर इनकॉर्परेटेटेट इन्टू दोहा डेपलप एजन डाया और उसमें हम लोगोंने फिर से एग्री कल्चर वर सर्विस सेक्टर पर लब डिसीजन लिए इसके लावा जो इंटिलेक्ट्टल प्रपर्टी राइट से ठीक है इनको एरूब ये राउंड के बाद में कंसीडर किया जाएगा बार बार नेगोसीशन के लिए यह डिसीजन लिया था मरा केस में ठीक है तो बाद मुस्के उपर समय समय पे बहुत सारे डिसीजन है लेकिन यह सब रही तो बाते जो एक्रीमेंट में साइन हुआ लेकिन उसने पूरी ग्लोबल वर्ड को चार भागों में बाढ़ दिया है तो लोगों अपने रास्ते भी शुरू कि है तो बोला जाता है कि जितने भी कथोर कारूनों सब का एक这是 क्या सकते है उसका एक ने समझ रहा हो कि एक नएक option होता है plan भी होता है तो लोगों अपना plan भी तैयार किया सब से पहला free trade agreement एफटी ए दूसरा कस्टम उनियन तीसरा कॉमन मार्केट चोथा एकोनॉमिक यूनिए आई यह क्या होता है मैं आपको बता देता हूं सब्दूमें तिन समझ मैं आजये है ठीके और हाँ पुरी ट्येड एग्रिमेंट क्या होता है इसमें जो मेंबर निशन होते हैं ठीके ये मानने ये सब ये इसी के अंदर ये में मेंबर निशन है ठीके और सब आपस में क्या कर रहे है ठीके tax नहीं लगा रहा है मतलब reduce the tariff मतलब या तो tariff को कम कर रहे है या हटा दे रहे है तो जब भी group of nations आपस में tariff को कम करते हैं या हटा देते हैं आपसी trade के लिए उसे कहते है free trade agreement South Asian free trade agreement इसका example है अब आते custom union में custom union इसी का advance रूप है मतलब ये ऐसा FTA है जिसमें ये लोग आपस में तो कस्मलब tariff को हटा देते हैं या कम कर देते हैं लेकिन इसके साथ साथ जो non-member nation ये जो बाहर हैं तेके इनके साथ ये लोग common tariff share करते हैं समझे लाए common tariff तेके European union आपने सुना होगा नाम तेके common tariff common tariff मतलब ये कहता है कि हम सब आपस में डिउट में आपस में किसी प्रकार का कोई restriction नहीं रखेंगे हम आपस में free trade करेंगे या फिर reduce करेंगे tariff को ये हमारे उपर हैं लेकिन non-member के साथ सब अपना-पना देख उसे कहते ये लेकिन custom union कहता है कि हम आपस में तो जो चल रहा है चलने देंगे ठीके तो custom union को मैं अपने सब्दों में बोलू तो ऐसा free trade agreement या ऐसा free trade union जो non-member के साथ में भी equal ठीक है equal या same ठीक है tariff share करता हो उसे कहते custom union तो माने जी एरोपेन यूनियन ने एक free trade agreement है ठीक है उसने अमेरिका के साथ में ठीक है इंडिया के साथ में अमेरिका के साथ में इंडिया के साथ में बाकि देशों के साथ में सेम टैरिफ रखा उसे कहते custom union आगे समझ में आप आते common market अब कॉमन मार्केट के है कॉमन मार्केट एक कॉस्टम उनियन होता है ठीक है मतलब समझते एक free trade agreement है को एडवान्स मिला तो कॉस्टम उनियन और कॉस्टम इडवान्स मिला तो कॉमन मार्केट हो जब एक यूनियन में फेक्टर और प्रोड़क्शन फेक्टर और प्रोड़क्शन मतलब लेंड, लेवर इंटर्प्रेनियोर मतलब मल्टी नेशनल कमपनीज ठीक है ये फ्रीली मूप कर पाए without एनी रेस्ट्रिक्शन तुसे हम कहते हैं common market आगे समझ में तो देखिया पर लिखा हुआ है फेक्टर और प्रोड़क्शन जो है ठीक है जिनकी मूब्मेंट बिल्कुल रिलेटिबली फ्री रहे अमंगदा मेंबर कंट्री ऐसे कस्टम यूनियन को हम क्या कहते हैं common market common market डवलब करने के लिए कस्टम यूनियन चाहिए और इसका भी एक्जापल एरोपेन यूनियन है एरोप के जित्रे भी देस हैं ठीक जाए फ्रांस हो जाए जर्मनी हो जाए दूसे देस हो यह आपस में प्रेक्टर और प्रोड़क्शन फ्रीली मूब करते हैं जर्मनी वाला इटली में काम कर रहा है स्पेन वाला फ्रांस में कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है क्योंकि इनके बीच में कॉमन मार्केट है ठीक है अच्छा अब नेक्स आता एकोनॉमिक यूनियन ठीक है अब एकोनॉमिक यूनियन विऩर बहुत बढ़ी चीज़ है यह की जो तो एककोनोमिक यूनियून हідर कॉमन मार्केट चाहिए अर्म एकश्यंज लेक्शन निए बड़ता जाए तो इकोनोमिक क्योंने और सीष्ट गई क्यों नियुक्त हो को अदेन हो जैसे अध्मिक और आम हैस्ट अधार कर डूसरे दिसके साथ में डिसीजन कर के उसको सालोग रे या दोनों देस अपने अनीय में को सेप करने के लिए इसे पॉलिसी बनाए जिसमें इधर का आदमी इधर काम कर सकी इधर का इधर ताकि अने प्लाइमेंट रेट कम सब्सक्राइब तो मैक्र एकनोमिक इतने भी फीचर होंगे इंफ्लेशन होगा ठीके उसको कंडोल किया जाए ठीके फ्रिली मूब गूट्स और सर्विसेस ठीके इनक जीणर जो क्या करते हैं स्ट्व५लेशन आये या फ्यूचर जो वहां पे जोता हसकता है उसको रोका जा सकjoy के तो फ्यूचरह को क्या हो किया जा सके रोका जा सके ठीक जब्हीं स्थेक्येशन किसी सब्सक्राइब से लेकिन हमारे उनकी करेंसी में बहुत फ्लक्ट्वेशन है तो वहां पर ट्रेड लंबा नहीं चलेगा लॉस में जाएगा ठीक है तो सेम सिच्वेशन क्रीट होती है तो फिर इसी का क्या करते हैं एकोनॉमिक यूनियन तो आई होप यूप यूर गेटिंग पॉइंट ठीक है घ्रीस वाला इसु हुआ था वह बाहर निकला था यूके भी निकल गया उन्याटिट किंग्डम ठीक आप सभी को मालूम होगा क्योंकि उनको भी एकोनॉमिक ली बहुत जला लॉस हो रहा था अच्छा यूरोप में जर्मनी सुपीरियर है और बाकी जो अच्छा उनके पार जारा रिसोर्स है नहीं तो सब भूम फिर के एक ही पर डिपेंड है और इसी लिए वहां पर बाकी बॉंड जो है बॉंडिंगों टूपती नहीं है बहुत गहरा गहरी मोहबत है ठीक है तो आज के लिए इतना ही कल में बताऊंगा डबलूटियों के सा होगी ठीक है यूटूब पर होगी मुझे अन अकैडमी एप पर फॉलो करें बच्चों यहां पर मैं आपको जित्ते भी टॉपिक है ठीक है इंपर्टेंट उनके एमसी क्यों कराता हूं आज तीन टेस्ट है ठीक है एक तीन बज़े है एक पांच बज़े है और एक साथ ब प्रोंटे